तो नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं MANTOUX TEST के बारे में, जो कि एक tuberculosis SKIN TEST है जो TB के लिए कराया जाता है। तो इसके बारे में बात करेंगे वीडियो में, हम बताएंगे कि MANTOUX TEST जो है किस डिजीज़ में होता है, MANTOUX TEST क्या होता है, इसका test प्राइस क्या है, और लास्ट में हम बताएंगे MANTOUX TEST कैसे लगाया जाता है और इसका रीडिंग कैसे किया जाता है। तो इन सब चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, जो लोग चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आप देख रहे हैं हमारा pathlabs चैनल, मेरा नाम है मनीष कुमार। हमारे चैनल पे Blood test से रिलेटेड काफ़ी सारी वीडियोस हैं जो आप देख सकते हैं। आपकी कोई क्वेरी हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए अब बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो जो drlalpathlabs का test कोड है वो है P zero zero seven. Test का नाम है MANTOUX, जिसको स्किन टेस्ट भी करते हैं। डॉक्टर इस आपको एडवाइस करता है MANTOUX के नाम से। तो सबसे पहले बात करते हैं कि MANTOUX TEST होता क्या है। तो MANTOUX TEST जो है एक स्किन टेस्ट होता है, एक छोटा, सबसे छोटा TB का test होता है, जिससे डॉक्टर अंदाज़ा लगाते हैं कि पेशेंट को TB तो नहीं है, सबसे छोटा test करा के। तो ये सबसे स्टार्टिंग में कराया जाता है। कई बार क्या होता है कि MANTOUX जो है कुछ चेस्ट इन्फेक्शन के कारण या कोई इंटरनल इन्फेक्शन है उसके कारण भी पॉजिटिव आ जाते हैं। तो फिर भी ज़्यादातर ये है TB के लिए ही कराया जाता है। tuberculosis जो है कंफर्म करने के लिए कि पेशेंट को कुछ TB वाले इन्फेक्शन तो नहीं है, इसलिए सबसे पहले MANTOUX TEST कराया जाता है। MANTOUX TEST के बारे में आगे बात करते हैं। इसका test कोड मैंने आपको बताया पी ज़ीरो ज़ीरो सेवन। दोस्तों, ये जो test है इसका सैंपल कैसे लेते हैं, तो ये स्किन में एक इंजेक्शन की तरह लगाया जाता है और इसका जो रिजल्ट है तीन दिन बाद होता है। यानी कि आज आपने लगवाया तो परसों, यानी कि अड़तालीस घंटे बाद जो है आपको इसका रिजल्ट जो है चेक कराना है वहीं लैब में जाके। एक इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि MANTOUX TEST आप लाल पैथ लैब के किसी भी पीएससी या कलेक्शन सेंटर पे नहीं करा सकते। इस test को आपको कराने के लिए लैब पे ही जाना पड़ेगा। जहाँ पे सेट लैब है, जहाँ पे प्रोसेसिंग होती है, वहीं पे जाके इस test को आप करा सकते हैं। इसका कोई रूम टेम्परेचर वगैरह कुछ नहीं है, क्योंकि इसकी एक वायल होती है जो रेफ्रिजरेटर में होती है, उसके बाद उसको रूम टेम्परेचर पे लाने के बाद ये जो है test कराया जाता है। कौन एडवाइज़ करता है, प्राइस मैं बता दूं इसका दो सौ रुपये है। रिपोर्टिंग अड़तालीस घंटे बाद है। डॉक्टर फिजिशियन इसको एडवाइज़ करता है। डिजीज़ मैंने पहले भी आपको बता दिया tuberculosis के लिए है। Home collection not available, home collection में आप इस test को करवा नहीं सकते। प्री test इन्फॉर्मेशन, इसके लिए कोई प्री test नहीं है कि आप फास्टिंग में कराना है या कब कराना है। इस test को आप कभी भी जाके करा सकते हैं। तो ये TB के लिए test है MANTOUX TEST। अब आगे बात करेंगे कि MANTOUX TEST को लगाते कैसे हैं, यानी कि किस तरह से ये test होता है। उसके लिए मैं आपको कुछ पिक्चर्स दिखाऊंगा जिसके ज़रिए मैं आपको समझाऊंगा कि किस तरह से MANTOUX TEST लगाया जाता है और उसके बाद उसकी रीडिंग कैसे होती है, उसको कैसे मेज़र करते हैं और फिर उसकी रिपोर्टिंग जो पूरी प्रोसेस जो है वो होता है।
तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको जो है बता दी MANTOUX TEST के बारे में। इसको डॉक्टर एडवाइज़ करेगा एम एक्स test के बारे में भी, स्किन test भी लिख सकता है इसको। तो ये अलग-अलग जो है तरीके से डॉक्टर इसको लिख देते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको जो पिक्चर्स है वो दिखा रहा हूँ, जिसमें कि ये एक पेशेंट को एम एक्स लगाया जा रहा है। तो देखिए इस डायरेक्शन में लगता है, ये वन एम एल इंसुलिन जो सिरिंज होती है इसमें पॉइंट फाइव एम एल जो है MANTOUX का जो रीजेंट लेके, जिसको केमिकल बोलते हैं, एक तरह से इंजेक्शन ही होता है वो, और एक बहुत ही बारीक निडल होती है जो स्किन में लगती है, ना कि किसी वेन में, ना वो मसल्स में, सिर्फ जो हमारी चमड़ी होती है ऊपर, स्किन जो होती है स्किन में ही लगता है, और वो इस तरह से हमें उभरा हुआ नज़र आएगा तब वो इंजेक्ट हो जाएगा। ये देखिए पूरा पुश किया हुआ है, पूरी जो मेडिसिन है वो अंदर डाली हुई है स्किन में, तो इस तरह से वो आपको नज़र आएगा, इसमें Blood नहीं आना चाहिए। तो ये इसका लगाने का तरीका है। आप इसको जो है मसल्स में नहीं लगा सकते, इसको वेन में नहीं लगा सकते, इसको आप जो है स्किन में ही लगा सकते हैं। तो ये इस तरह से लगाने का इसका तरीका हो गया। और ये लगाने के बाद आप जो पेशेंट को है थोड़ा सा यहाँ पे कुछ मार्किंग कर देंगे ताकि किस हैंड पे लगाया था। ये कई बार नेगेटिव हो जाता है तो आपको पता भी नहीं चलता कि जो है MANTOUX हमने किस हाथ पे लगाया था, राइट या लेफ्ट पे। तो यहाँ पे मार्किंग कर देंगे पूरा, तो आपको पता चल जाएगा। अब पेशेंटों के लिए क्या इन्फॉर्मेशन है कि इस test को लगवाने के बाद किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है आपने। देखिए जब भी MANTOUX TEST लगता है तो उसके 48 घंटे तक ना तो आपको उस हाथ पे कोई भी केमिकल लगाना है, किसी भी तरह का लोशन, किसी भी तरह की कोई शॉप, शैम्पू या ऑयल कुछ भी यूज़ नहीं करना है। स्किन पे हाथ नहीं लगाना है उस जगह जहाँ उसको बार-बार जो है आप टच नहीं करना है। 48 घंटे बाद वो नॉर्मल हो जाएगा। 48 घंटे तक उसको ऐसे ही रहने देना। आप नॉर्मल पानी से जो है नहा सकते हैं, इस पर और कुछ यूज़ नहीं कर सकते। ये तो यही चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखनी है। अब आगे हम आपको दिखाएंगे इसमें, जस्ट वन सेकेंड, सेकंड इसका जो है रीडिंग मैं आपको दिखा देता हूँ कि रीडिंग किस तरह से होता है। तो ये देखिए रीडिंग का तरीका होता है इस तरह से, ये उभरा हुआ हो जाएगा 48 घंटे बाद अगर MANTOUX पॉजिटिव होगा तो। अगर पॉजिटिव भी नहीं है तो थोड़ा बहुत उभरा हुआ हो जाएगा। उसको मेज़र कैसे करेंगे, आपको जो इसका भी पूरा गोलाकार है सर्कल में, जैसे मैं आपको माउस से दिखा रहा हूँ, तो इसको मेज़र करने के लिए आप क्या करेंगे कि इस पे इसको टच करके यहाँ से यहाँ ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ इसका जो भी एरिया है इसको टच करके अपनी उंगली से और अंगूठे से, तो इसको पेन से जो है निशान लगा लेंगे। जैसे ये डॉट बनाया हुआ है, यहाँ पे पेन रखा हुआ है, नीचे डॉट बना लेंगे, इधर डॉट बना लेंगे, इधर डॉट बना लेंगे, पूरा मेज़र करके और रखेंगे। पहले पेन से निशान लगाना है, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ चारों तरफ से जितना भी गोलाकार बना हुआ है उसको टच करके अपनी दो उंगलियों से और उस पर निशान जो है लगा लेंगे। निशान लगने के बाद अब फाइनल है इसका मेज़रमेंट। जो मेज़र जो मेज़रमेंट है वो स्केल से करना है आपको, जैसे कि इसमें दिखाया गया है zero to ten, zero to ten इसको मेज़र करेंगे। यहाँ से ये निशान से ये निशान तक ज़ीरो टू टेन इसको मेज़र कर रहे हैं। तो इस तरह से इसको मेज़र करेंगे, जैसे कि ज़ीरो टू टेन। अब ज़ीरो टू टेन यहाँ पे हमने डॉट लगाया, यहाँ पे जो डॉट लगा हुआ है, यहाँ से यहाँ ज़ीरो से टेन तक हमने मेज़र किया। अभी ऐसे ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ यानी कि चारों तरफ से डॉट लगा के हम इसको मेज़र करेंगे। मान लो ज़ीरो से टेन इधर आया है और उधर ज़ीरो से ट्वेल्व आ जाता है, तो ये मोन्टोक्स का जो रिजल्ट है वो आपका होगा ten into twelve M M millimetre में इसको मेज़र करते हैं। टेन इंटू टेन है तो भी पॉजिटिव है, टेन इंटू इलेवन है तो भी पॉजिटिव, उससे ऊपर जो है पॉजिटिव है। अगर टेन इंटू नाइन है या एट है या सिक्स सिक्स है तो वो नेगेटिव माना जाएगा, यानी कि टेन इंटू टेन से ऊपर आपका रिजल्ट जो आता है वो पॉजिटिव होता है। इसमें जैसे दिखाया गया है आपको, मैंने जो पिक्चर दिखाई इसमें कि ज़ीरो से दस तक है और दूसरी साइड हम नापेंगे इसको, यानी कि इसको एक प्लस की तरह आप पूरा निशान बना लेंगे बीच में और इसको दोनों साइड से जो है आपको मेज़र करना है, तब ये जो इसका रिजल्ट है वो क्लियर होगा। जैसे मैंने आपको समझा दिया ज़ीरो से टेन है और ज़ीरो से इलेवन ट्वेल्व कुछ भी आ सकता है, ये ट्वेंटी तक भी आ सकता है, यानी कि ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व भी आ सकता है, फोर्टीन इंटू फोर्टीन भी आ सकता है, तो ये सब पॉजिटिव रिजल्ट है। हाँ, टेन इंटू नाइन है या नाइन इंटू नाइन है तो उसको नेगेटिव मानेंगे, उससे नीचे जो भी आएगा वो नेगेटिव होता है, इससे ऊपर जो आएगा वो पॉजिटिव होता है। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Bye bye.